नमस्कार मैं हूँ अर्जिता और आप देख रहे हैं इंडिया पब्लिक खबर रामनगरी अयोधिया में बीते साल के तरहा इस बार भी भव्य रामलीला का आयोजन किया जाएगा अयोधिया की रामलीला में मुख्य किरदार निभाने वाले अभिनेता आज राजधानी लखनव पहुँचे इस मौके पर कानून मंत्री ब्रिजेश पाठक भी मौजूद रहे बतादें कि अयोधिया की रामलीला में कई नामचीन फिल्मी हस्तियां शिरकत करेंगी इस बार की रामलीला को एतिहासिक बनाये जाने की पूरी तयारी है कानून मंत्री ब्रिजेश पाठक भी चाहते हैं कि पूरे विश्व में उत्तर प्रदेश की रामलीला दिखाई दे भले ही इसे कई भाशाओं में तयार करना पड़े बता दें कि पिछले साल 16 करोण से ज्यादा दर्शकों ने रामलीला देखी थी आएए देखते हैं लखनों से इंडिया पबलिक खबर समवाद दाता शरत त्रिपाठी की ये रिपोर्ट आयोध्या की रामलीला के मुख्यकलाकार आज लखनों के होटल ताज में पत्रकारों से रूबरू हुए इस दवरान फिल्म अभिनेता शाबाज खान ने लखनों शहर की प्रसंसा करते हुए कहा कि लखनों तो तहजीव वाला शहर है शाबाज रामलीला में रामल का रोल अदा कर रहे हैं आयोधय के लश्मर्किला से 6-15 अक्टूबर तक रामलीला का दूर दर्शन पर सीधा प्रसारण भी किया जाएगा हिल्म अभिनेता वो रामलीला में राम का रोल अदा कर रहे राहुल बूछर ने इंडिया पबलिक खबर को बताया कि वह राम का किरदार निभाते हुए काफी उत्साहित हैं राम लीला में सीता का रोल अभिनेत्री भागिस्री, भोजपुरी सुपरिष्टार रवी किशन परसु राम का किरदार निभाएंगे अवतार गिल भीवी संड की किरदार में नज़र आएंगे जबकि सुपरिष्टार बिंडु दारा सिंग हनुमान जी का रोल अदा करेंगे कैसा लग रहा है आप राम का रोल करते हुए इस खास खबर में बस इतना ही देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पब्लिक खबर के यूट्यूब चानल को वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें